नमस्कार सुमन सिंग की चन में आपका बहुत सवागत है आज की रेसिपी है राजमा चावल की बहुत सिंपल सी रेसिपी है बहुत जल्दी बनकर त्यार होता है और बहुत मासाले डाले हैं मैंने इस रेसिपी को बनाने में तो वीडियो को It you should subscribe जरूर कर दीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें तो चलिए फिर देख लेते हैं इसे कैसे बनाएंगे इसके लिए मैंने एक कटूरी राजमा लिया है इसे मैंने दो तीन बार पानी से दोकर रात पर भिगो कर रख दिया था तो राजमा आपक अ़किने में बहुत टाइम लग जाता तो अब हम क्या करेंगे इसे कुकर में डालेंगे और दो गलास पानी डाल रही हूं मैं और तीज आज पर पहली सिटी आने देंगे तो पहली सिटी आ चुकी है अब आज को मेडियम करके बागी की तीन सिटी लगाएंगे तो चार सिटी में अच्छी तरह से राजमा पक जाएगा क्योंकि हमने इसमें बेकिंग सोडा डाला है और अगर फिर भी आपका राजमा अच्छी तरह से ना पके तो मेडियम आज पर एक सिटी और लगा दीज़ेगा पार्ट सिटी में अच्छी तरह से राजमा सॉफ्ट हो जाता है तो टोटल चार सिटी लग चुकी है अब हम ग्यास को आफ करतेंगे और इधर ग्रेवी के लिए हम लेंगे दो बड़ा साइज का टमाटर, दो बड़ा साइज का प्यास, एक गाठ लैसन का है यह और दो से तीन इच अधरक और एक हरी मिर्च है तो इसका हम पेस्ट बनाएंगे और एक साइड हम चावल को उबालने के लिए हम पानी रखतेंगे एक बरतन में तो मैंने चार से पांच कलास पानी लिया है एक पतिले में और इसे हम ढख कर गैस वन करके रखेंगे उधर ताकि पानी उबलते रहे उधर और इधर हम कड़ाई में ग्रेवी के लिए थोड़ा सा तेल डालेंगे पहले तो तेल में यहाँ पी सरसो तेल का इस्तमाल कर रहे हूँ आप चाहे तो इसे रिफाइंड ओल या गी में भी बना सकते हैं तो सबसे पहले 4 हरेलाईची, 4 लॉंग और डालचीनी का, 2 इंच डालचीनी का टुकड़ा लिया है मैंने तेल गरम होने के बाद में पहले गरम मसाले और बाकी के हम प्याज अगर क्लैसन इन सब को हम डाल कर भूल लेंगे थोड़ी देर आज को मैंने तीज रखा है बहुत चल्दी बन कर तयार हो जाता है यह राजमा इस तरीके से आप एक बार जरूर बना कर देखिएगा बहुत आसानी से बना सकते हैं इसे घर पर बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है इसे बनाने में तो देखिए अब इसके बाद हम टमाटर डाल देंगे दो मिनिट में बुन कर तयार हो जाता है यह प्यास टमाटर रदर क्लैसन दीखिए टमाटर अच्छी तरह से गल चुका है अब इसमें हम आदा ग्लास जिता पाने डाल देंगे और एक बार इसे चला देंगे और इसे 10 से 15 सेकिंड के लिए हम धक कर पकने देंगे 10-15 सेकिंड हो चुका है देखिए अची तरह से गल चुका है प्यास टमाटर इससे ज़्यादा नहीं गलाना है हमें नहीं तो ग्रेवी का टेस्ट अच्छा नहीं आएगा अब गैस ओफ करके इसे हम साइड में रखतेंगे ठंडा होने के लिए तब तक चावल दो कर रख लेते हैं तो मैंने डेड़ क्लास इतना चावल लिया है ये नॉर्मल चावल है डेली यूज में जिसे हम खाते हैं तो एक तरब पानी भी उबल चुका है अच्छी तरह से तो चावल को दो कर मैंने एक मिनट पहले दो लिया था और अब हम इसमें पानी में डालेंगे चावल को चावल को डालते वक्त आज को कम कर दिजिएगा नहीं तो इसके छीटे उड़ते हैं और अब आज देज कर देंगे और इसे मिला देंगे एक बढ़ अच्छी तरह से देखिए एक मिनट के बाद में एक उबाल आ चुका है चावल में तो ऐसे बीच-बीच में चेक करते रहना है तीन से चार मिनट में चावल पक जाता है अब एक तरफ हम ग्रेवी का ये पेस्ट तयार कर लेंगे जो हमने प्यास चमाटर भून कर रखा था वो ठंडा हो चुका है तो मैंने एक साइड में इधर पीस कर रख लिया है मिक्सर जार में तो चावल को एक बार चेक कर लेते हैं ये देखिए नबबे परसेंट जितना चावल पक जाना चाहिए अच्छी तरह आज को मीडियम रखना है चावल को पकाते वक्त और एक बार फिर से चेक कर लेते हैं ये देखिए अच्छी तरह से चावल नबे परसेंट जितना पक चुका है अब एक बरतन के उपर हम ऐसे ड्रेनर रखेंगे और उसके उपर मैं ऐसे डाल देती हूँ बहुत जल्दी ब निकल जाता है अच्छी तरह से और इसे एक मिनिट के लिए हम ऐसे रहने देंगे पानी अच्छी तरह से निकल जाता है ऐसे अब उसी बरतन में हम वापिस डाल देंगे इसे मैं तो हमेशा ऐसी बनाती हूँ जब भी ये उबला हुआ चावल बनाना होता है तो बहुत आसानी से बन जाता है आप भी एक पर जरूर बना कर देखिएगा इस तरीके से अब इसे हम ढख कर रखतेंगे चावल अच्छी तरह सेट हो जाएगा तब तक अब राजमा चेक कर लेते हैं तो चलीए चेक कर लेते हैं और अच्छी तरह बहुत अच्छा सॉफ्ट हुआ है इस से ज्यादा नहीं गलाना है हमें राजमा को तो बेकिंग Soda का इस्तमाल आप जरूर कीज़े अगा राजमा को बनाते वक्त बहुत कम टाइम में राजमा बहुत अच्छी तरह से पक जाता है अब इतर मैंने गैस ओन करके कड़ाई पहले से गर्म होने के लिए रख दी थी तो कड़ाई बहुत अच्छी तरह से गर्म हो गई है अब आज को हम तेज कर देंगे और इसमें 5-6 चमच सरसो का तेल डाल रही हूं और इसमें आदी चमच हम हल्दी पौडर डालेंगे आदी चमच मेच पौडर डालेंगे इसे ग्रेवी का कलर बहुत अच्छा आएगा अब हमने जो प्याज टमाटर अद्रक लेसन का पेष्ट तेयार किया था वो मसाले हम डाल देंगे इसमें और आज को मीडियम करके इसे 2 से 3 मिनट के लिए अच्छी तरह से भूनेंगे अब हम इसमें नमक डालेंगे स्वाद अनुसार और नमक डालने के बाद में एक बार फिर से मिक्स कर देंगे ग्रेवी को 2 से 3 मिनट तक ग्रेवी को जरूर बूनिएगा आज को मीडियम करके और ढग ढग कर भूनना है ग्र राजमा का स्वाद बहुत अच्छा आएगा जब तक तेल अलग ना हो जाए ग्रेवी से तब तक जरूर पूनिएगा और बीच बीच में जरूर चेक करते रहेगा तो देखी एक बार मैं चेक करके दिखा रही हूं अभी मसाल अच्छी तरह से नहीं पका है क्योंकि तेल अलग नहीं हूँ आए ग्रेवी से तो एक बार फिर से हम ढखेंगे अभी बार में तो पहले हम इसमें धनिया पॉडर डाल देंगे गेड़ चमस धनिया पॉडर डाल रही हूं मैं इससे ज्यादा मसाले नहीं डालेंगे हम और फिर भी यह राजमा बहुत ज्यादा बुच्छी बनता है राजमों साथ यह राजमा फिर से ढख दिया है मैंने और अब यह बहुत अची तरह से ग्रेवी बच चुकी है देखेंए तील अलग हो जुका है ग्रेवी से तो आज को मेडियम करतेंगे हम और एक बार मिक्स कर लेंगे ग्रेवी को अची तरह अब मिक्सर जार में जो मसाला बचा था थोड़ा इसमें पाने डाल कर हम ग्रेवी में मिला देंगे और एक चमच कसूरी मेथी डालेंगे हम, इससे राजमा का स्वाद बहुत अच्छा आता है, तो ग्रेवी में आप कसूरी मेथी का इस्तिमाल नहीं भी करेंगे, तभी बहुत अच्छा आएगा, बर अगर है आपके पास तो जरूर डालेंगे, अब हम इसमें राजमा टाल द और इसे ढख कर दो मिनट के लिए मेडे माज पर हम पकाएंगे, नमक चक कर देख लीजे आप यहाँ पे, अगर आपको नमक कम लगे तो नमक और डाल दीजे स्वादनुसार, और ढख कर एक मिनट के लिए हम पकने देंगे, एक उबाल आ चुका है, अब हम इसमें गरम मसा जाला डाल देंगे आथा चमच, और मिला देंगे राजमा को एक बार फिट से, राजमा पक चुका है, अब ज्यादा नहीं पकाना है इसे, अब हम इसमें एक चमच घीर डालेंगे, और घीर डालने के बाद में हम गैस को आफ कर देंगे, और इसे 15-20 मिनट के लिए हम राजमा को जितनी देर आप रखेंगे, उतना ही अच्छा कलर आएगा राजमा में, देखिए ग्रेवी का कलर कितना अच्छा आया है, अब इसमें धनिया पता ढाल दीजे, और कर्मा गर्म सर्व कीजे, तो ये रेसिपी उन लोगों के लिए जिनको बिल्कुल भी नहीं आ को लाइक शेर जरूर कीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद,